हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel open study area पर। आइए देख लेते हैं Bihar B P S C teacher examination में बैठने से पहले high voltage revision class. High voltage revision class में मैं दोस्तों इस वीडियो में उम्मीद करते हैं कि कम से कम पाँच सौ से अधिक क्वेश्चंस प्रोवाइड करेंगे और कल इसके सेकंड पार्ट में पूरे का पूरा बिंदु क्लियर हो जाएगा। तो बिना इस वीडियो को देखे हुए आप एग्जाम्स में नहीं पहुंचिएगा, वरना आपके साथ आप समझ सकते हैं कि बहुत ज़्यादा समस्या उत्पन्न हो सकती है। शुरू से अंत तक इसको लगातार देखते चलिएगा। एक ईयरफोन लगा लीजिए अपने कान में और लगातार पाँच सौ प्लस अभी के वीडियो में आप जरूर देख लीजिए। पहला प्रश्न, भगवान बुद्ध को प्राप्ति ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुआ? बोध गया, इसका सही आंसर है। दूसरा नंबर, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? सही आंसर स्वामी दयानंद सरस्वती। पंजाबी भाषा किस लिपि में लिखी गई है? गुरुमुखी। ऐस, इसमें ऐसे अगर करेंगे तो थोड़ा सा देर हो जाएगा, इसलिए फास्ट चलते चलिएगा। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु का किनारा कौन सा है? कन्याकुमारी, इसका सही आंसर है। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? अरुणाचल प्रदेश। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी को उपचार के लिए करते हैं? मधुमेह यानी डायबिटीज के लिए। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? असम, इसका सही आंसर हो जाएगा। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? सही आंसर हो जाएगा विटामिन सी। आगे बढ़ते चलते हैं। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? William Bentinck. कागज का आविष्कार करने वाला देश कौन था? चाइना। आगे बढ़ेंगे और अगले बिंदु है कि गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होता है। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? विटामिन ई की कमी से। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तमिलनाडु। और गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य का लोक नृत्य है? पंजाब की। टेलीविजन का आविष्कार करने वाला जॉन लोगी बेयर्ड यानी जे एल बेयर्ड इसका इनका नाम होगा। भारत की पहली महिला शासिका रजिया सुल्ताना थी। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? गलफड़ों की सहायता से। इनकलाब यानी गलफड़ यानी कि गिल्स की सहायता से इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने लगाया था। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी। अगर पूछे तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस इसका सही आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस छोड़ो कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक, इसका सही आंसर हो जाएगा। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय। सैंडर्स की हत्या किसने की थी? भगत सिंह ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किसने किसने अपना पहला बलिदान दिया था? मंगल पांडे। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू, इसका सही आंसर हो जाएगा। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली शासिका हुए संतोष यादव। ब्रह्म समाज की स्थापना किस किसके द्वारा हुआ था? राजा राम मोहन राय के द्वारा। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर, इनका सही आंसर हो जाएगा। वेदों की ओर लौट चलो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। रामकृष्ण परमहंस रामकृष्ण मिशन की स्थापना करने वाले व्यक्ति के नाम Swami Vivekananda. Vasco da Gama Bharat कब आया? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। बने रहिएगा हमारे साथ और यदि चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी कुछ कल्याण हो जाए। एग्जाम्स के पहले ये हाई वोल्टेज जो रिवीजन क्लासेज है आप लोग के लिए प्रदान की जा रही है open study area YouTube channel से। दोस्तों अपना प्यार इस चैनल पर बनाए रखिएगा। आपकी प्यार का ही वजह है कि हम अभी लगभग सत्रह हज़ार के करीब करीब सब्सक्राइबर्स लेकर के चल रहे हैं। वास्को डी गामा का कहाँ रह, कहाँ का रहने वाला था? पुर्तगाल का रहने वाला था। हवा महल कहाँ स्थित है? जयपुर में। सिख धर्म का संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? तो सही आंसर है गुरु नानक देव।
सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? बैसाखी। लौह पुरुष किस किन को कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस को। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या है? विजय घाट, इसका सही आंसर हो जाएगा। महाभारत के रचयिता निम्नलिखित में से कौन से हैं? महर्षि वेद वेद व्यास, इनका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? चाणक्य यानी कि कौटिल्य और अर्थशास्त्र का जो जनक कहलाता है एडम स्मिथ को कहा जाता है। जय जवान जय किसान का नारा दिया था लाल बहादुर शास्त्री ने। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हो जाएंगे। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाई जाती है? आठ मई को। सूर्योदय देश सूर्योदय का देश का नाम से कौन सा देश जाना जाता है? जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है। दोस्तों अभी शुरुआत में तो क्वेश्चन थोड़ा लो लो लेवल का लग रहा होगा, लेकिन आगे बढ़ते चलिए। पाँच सौ प्लस यानी एक हज़ार के करीब करीब क्वेश्चंस करने की तैयारियां है और आज के इस वीडियो में पाँच सौ, इसलिए थोड़ा सा आप शुरुआत में आप ऐसा ना सोचें कि बहुत लो लेवल क्वेश्चन, नहीं नहीं, आगे बढ़िएगा। अंतर्राष्ट्रीय हर प्रकार की क्वेश्चन मिलाकर एग्जाम्स में रहता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की स्थिति को मनाई जाती है आठ मार्च। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। ओणम किस राज्य की त्यौहार है? केरल में ओणम मनाई जाती है। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? उन्नीस सौ ग्यारह बारह ईस्वी में। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र ग्रह। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। आगे बढ़ते चलते भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? मोर। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन है। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आम। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? कमल। आगे बढ़ते चलते भारत का राष्ट्रीय पेड़ बरगद है। भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी के नाम से जानी जाती है। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात तीन अनुपात दो होता है। और भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा? रविन्द्रनाथ टैगोर। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वंदे मातरम, सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम। भारत के राष्ट्रीय गीत लिखने वाले व्यक्ति बंकिम चंद्र चटर्जी हैं। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता किससे पहले सबसे पहले किसने कहा था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? शक संवत हमारा राष्ट्रीय पंचांग है। राष्ट्रगान की अवधि कितनी होती है? बावन सेकंड, इसका सही आंसर है। रेडियो एक्टिविटी की खोज करने वाले हेनरी बेकरल, इनका सही आंसर हो जाएगा। पेसमेकर संबंधित है किस अंग से? तो हृदय अंग से ये संबंधित है। अगला बिंदु है कि कार्बन के सर्वाधिक शुद्ध रूप जो है वह हीरा कहलाती है। एक्सरे का आविष्कार करने वाला व्यक्ति रॉन्टजन है। किस धातु का प्रयोग मानव शरीर के मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? तांबा का प्रयोग सबसे पहले मानव द्वारा किया गया था। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? काला, इसका सही आंसर हो जाएगा। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो गैलीली ने किया था। दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का नाम क्या है? तो दिल्ली में स्थित रहने वाली महात्मा गांधी की समाधि कहाँ है? तो दिल्ली में, उसका नाम राजघाट हो जाएगा, जबकि लाल बहादुर शास्त्री के लिए विजय घाट नाम दिया जाता है। भारत में पहली रेल कहाँ से चली हुई थी? मुंबई से थाने के बीच में, ये वर्तमान मुंबई में स्थित है। भारत में पहला पहली बार मेट्रो रेल सेवा कहाँ शुरू की गई? कोलकाता, इसका सही आंसर हो जाएगा। भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते चलिए, ये नहीं कि आप फायदे उठाए और एक सब्सक्राइब सदस्यता नहीं बने, पता नहीं इस बार सिलेक्शन होगा या कब होगा, इसलिए चैनल पर सब्सक्राइब करिएगा तो हम हर एग्जाम्स में आपकी कड़ी से कड़ी मेहनत करके आपको आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में तो जरूर शेयर कर दीजिए, ये हमारी रिक्वेस्ट है। आपके अपने YouTube channel open study area को एक सदस्य बनने का मौका जरूर दीजिए।
अंतरिक्ष भारत प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा जो भारतीय प्रथम अंतरिक्ष यात्री थे। भारत के प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी थी। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री जो थे पंडित भगवान दयाल शर्मा थे। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को हुआ था। मास्टर संयुक्त महाराष्ट्र संयुक्त राष्ट्र महासंघ का या संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव जो थे संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव जो है त्रिगवेली में उपस्थित हैं। इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने सदस्य देश है? एक सौ तिरानवे देश है संयुक्त राष्ट्र में। संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य होते हैं? पंद्रह सदस्य होते हैं। वही संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? राइट आंसर इसका कितना हो जाएगा? पाँच हो जाएगा, पाँच अस्थायी और दस अस्थायी। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय जो है the Hague Holland में उपस्थित है। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? बान की मून। इसको थोड़ा सा छोड़ दीजिएगा, आगे बढ़ते चलते हैं। अठासी नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासंघ में हिंदी के भाषण हिंदी में भाषण देने वाले पहले भारतीय कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी ने सबसे पहले संयुक्त महासभा महासभा में संयुक्त राष्ट्र संघ में पहली बार उन्होंने हिंदी में भाषण दिया था। अगला बिंदु है, प्रश्न कहता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदन कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? दो वर्षों के लिए अस्थायी सदन संयुक्त राष्ट्र संघ का चुना जाता है। वहीं पर संयुक्त राष्ट्र संघ के एक सौ तिरानवेवां देश कौन सा बन गया? दक्षिण सूडान जो है एक सौ तिरानवेवां देश ये संयुक्त राष्ट्र संघ का बन गया। किस विटामिन की कमी से खून का रुकावट बंद हो जाता है? विटामिन के की कमी की वजह से खून का रुकावट बंद होता बंद हो जाता है। हिंदी दिवस कब मनाई जाती है? चौदह सितंबर इसका सही आंसर होगा। संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के तहत हिंदी को राष्ट्र राजभाषा घोषित किया गया है। ओलंपिक खेलों के एकल स्पर्धा में पर स्वर्ण पदक जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन थे? अभिनव बिंद्रा, जो सबसे पहले ऐसा किया उन्होंने। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों पर किया जाता है? चार वर्षों पर, ध्यान रखिएगा। सन दो हज़ार सोलह में ओलंपिक खेल कहाँ हुआ था? रियो डी जेनेरो में। अंतर्राष्ट्रीय अब फिलहाल जो है इधर वाला जो ओलंपिक खेल हुआ वह कहाँ हुआ था? जापान की टोक्यो शहर में। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? दस दिसंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। हरियाणा की कौन सी नस्ल भैंस प्रसिद्ध है? मुर्रा जो भैंस है वो हरियाणा की एक प्रमुख नस्ल बसल है भैंस है, जो कि आपको उच्च पर, उच्च प्रजाति की भैंस के नाम से जानी जाती है। प्रसिद्ध शीतला माता की मंदिर कहाँ है? गुड़गांव में, इसका सही आंसर हो जाएगा। विशाल हरियाणा पार्टी हरियाणा पार्टी किसने बनाई थी? राव वीरेंद्र सिंह ने विशाल हरियाणा पार्टी बनाया था। हरियाणा का क्षेत्रफल लगभग कितना है? तो चौवालीस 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 दो सौ बारह। वहीं पर बिहार की चौरानवे एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर स्क्वायर याद रखेंगे। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री पंडित भगवत ये बताया गया है। किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? चीन का जो है सर्वाधिक देशों के साथ स्थलीय सीमा लगती है। आगे बढ़ते चलते बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट क्या बताता है? तूफान आने के संकेत देता है। भारतीय स्थल का परम मुख्य नाम क्या है? भारतीय मरुस्थल का नाम क्या है? थार में, यह राजस्थान में उपस्थित है। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो आसाम में उपस्थित है। ये जो है आपको बाघ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पृथ्वी और एक सींग वाले गेंडा वगैरह के लिए भी ये आप जानते हैं। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? तो पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूरब की तरफ घूमती है।
प से पश्चिम और प से पृथ्वी याद रखेंगे तो याद रहेगा, पूर्व मत कर दीजिएगा। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो सिपरा नदी के किनारे उज्जैन बसा हुआ है। निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? चांदी जो होती है विद्युत बिजली का सबसे ज़्यादा अधिक सुचालक है। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो मीथेन गैस पाया जाता है। स्वतंत्रता स्वतंत्रता मेरे जन्म सिद्ध अधिकार है, यह ये इसे लेकर के रहूँगा, यह शब्द जो है बाल गंगाधर तिलक, जिनको लोकमान्य तिलक के नाम से भी जानते हैं। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए होती है? छः वर्षों के लिए होती है। प्रत्येक दो साल पर इसके एक बटा कुछ तिहाई भाग जो है संन्यास ले लेते हैं, अर्थात उनको अवकाश घोषित कर दिया जाता है। हिंदी भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी, इसका सही आंसर हो जाएगा। हमारी आकाश गंगा का नाम क्या है? दूध मेखला या मिल्की वे हमारे आकाश गंगा के नाम है। हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन था? उदंत। हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन था? उदंत मार्तंड, इसका सही आंसर हो जाएगा। कोई अगर समस्या किसी क्वेश्चन में आती है तो हमें कमेंट करके मेंशन करा दीजिए, आपका सदा आभारी रहा जाएगा। इस चैनल पर तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? तो अवधी भाषा में यह लिखी गई है। हरियाणा के राजकवि कौन कहलाते हैं? उदय भानु हंस कहलाते हैं। वहीं पर बिहार के जो हैं कवि जो कहलाते हैं विद्यापति कहलाते हैं। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहाँ किया गया था? एथेंस यूनान में अठारह सौ छियानवे ईस्वी में किया गया था। आगे है, भारत में किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता? हॉकी में भारत ने जो है आठ बार स्वर्ण पदक जीता है। भारत में भारत ने आखिरी बार हॉकी स्वर्ण पदक कब और कहां पर जीता था? उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में मास्को ओलंपिक में भारत ने जो है आखिरी अपना स्वर्ण पदक जीता था। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों पर होती है? चार वर्षों पर फिलहाल बताया गया। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? लुसान स्विट्जरलैंड में उपस्थित है भारतीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय। एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन है, सन दो हज़ार बारह ईस्वी में ओलंपिक खेल कहाँ हुआ था? लंदन में हुआ था। दो हज़ार बारह में ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं? पांच गोले होते हैं जो पांचों महाद्वीप को सूचित करते हैं। एक ओलंपिक में सर्वाधिक पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन है? माइकल फेल्प्स, इन्होंने सही आंसर हो जाएगा। सन दो हज़ार बीस में ओलंपिक खेल कहाँ खोला गया? टोक्यो, याद देखिए टोक्यो जापान की राजधानी में। सन दो हज़ार बारह के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से है। उसके बाद पी वी सिंधु ने यह कारनामा जो किया था रियो डी जेनेरो में। भारत में उन भारत ने ओलंपिक खेलों में पह, अपनी पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? तो भारत ने ओलंपिक खेलों में सबसे पहले उन्नीस सौ ईस्वी में भाग लिया था। आगे बढ़ते चलते हैं अगले बिंदु के लिए। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाले फिर से देंगे, ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाले पहले भारतीय महिला खिलाड़ी कौन थी? कर्णम मल्लेश्वरी, इनका सही आंसर हो जाएगा। बैक the Veds का मतलब होता है वेदों की ओर लौट जाना, यह नारा जो है महर्षि दयानंद सरस्वती ने दिया था। प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा के रचयिता श्यामलाल गुप्त प्रसाद हैं। पशुओं में मिल्क फीवर यानी कि बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? कैल्शियम की वजह से पशुओं में मिल्क फीवर नामक बीमारी होती है। मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? गुर्दे के द्वारा यूरिया से रक्त को फिल्टर किया जाता है। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया? प्रोफेसर अमर्त्य सेन को जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र के वादन से विख्यात रहे? शहनाई वादन से संबंधित हैं। भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? श्री राजगोपालाचारी, जो कि भारतीय थे।
भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया? रूस की सहायता से भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किया गया है। उत्तरी ध्रुव के ध्रुव में भारत के, फिर से देखेंगे, उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? हिमाद्री। यदि आप चैनल पर नए हैं तो इस open study area YouTube channel को एक सब्सक्राइब जरूर दीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को, अपने दोस्तों में तो जरूर शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपको इस वीडियो से लाभ हो रहा है, किसी और की ज़िंदगी बन जाए, क्या फ़र्क पड़ता है अगर आपका दोस्त भी बन जाए आपके साथ साथ। तो विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला का नाम जापान की जुनको तोबोई था। पीलिया किस अंग का रोग है? तो पीलिया जो है यकृत यानी कि लीवर का रोग है। द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किसने दिया था? पास्कल का नियम के अनुसार यह बताया गया कि द्रव सभी दिशाओं में समान पारित कर, दाब जो है पारित करता है। क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? मैग्नीशियम। आगे बढ़ते हुए एल पी जी गैस में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो एल पी जी गैस में ब्यूटेन होता है, मुख्य रूप से इसमें मीथेन भी उपस्थित रहता है। किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले अशोक के लेखों को पढ़ा था। किस बौद्ध भिक्षु के प्रस्ताव किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? उपगुप्त के संरक्षण में। कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? अकबर को किसी का एक अक्षर का भी ज्ञान नहीं था। अमृतसर की अमृतसर शहर की स्थापना किसने किया था? गुरु रामदास ने अमृतसर की स्थापना किया था। गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? लाला हरदयाल। आगे बढ़ते चलते सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू किया था? गुरु अंगद देव ने लंगर प्रथा शुरू किया था, जिसमें जो है भूखे लोगों को फ्री में खाना खिलाया जाता है। सबसे प्राचीन वेद का नाम क्या है? ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है। किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से सिकंदर दौलताबाद कर दिया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी अपना दौलताबाद कर लिया था। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। कृषि पर आधारित था, हेराल्ड कमेटी पर यह निर्भर करता था। चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस विश्व किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो चीनी यात्री ह्वेनसांग जो है नालंदा विश्वविद्यालय में अपना अध्ययन किया था। कौन सा रक्त सर्वदाता के नाम से जानी जाती है? वो जो ब्लड है वो सर्वदाता के नाम से जानी जाती है। मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ छः, यानी कि अब लेकिन ये जन्म के समय जो तीन के तीन सौ छः से सात तीन के दो, तीन से दो से लेकर तीन सौ छः होती है। सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? विटामिन डी की उसमें उपस्थिति है। मादा एनफिलीज मच्छर के काटने से कौन सी रोग होती है? मलेरिया रोग हो जाएगा। टेलीफोन का आविष्कारक निम्नलिखित में से कौन है? अलेक्जेंडर अलेक्जेंडर ग्राहम बेल इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रकाश की गति कितनी होती है? तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, यहाँ पर तीन लाख मीटर किलोमीटर प्रति सेकंड लिखा गया है। अगला बिंदु है कि पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है, यह सबसे पहले किसने बताया था? कॉपरनिकस ने। प्रकाश वर्ष का संबंध किससे? खगोलीय दूरी को मापने के लिए प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है, यानी कि प्रकाश वर्ष जो होता है वह दूरी के मतलब मात्रक होता है। नौ दशमलव चार छः गुना दस के पावर बारह किलोमीटर या नौ दशमलव चार छः गुना दस के पावर पंद्रह मीटर मीटर प्रति मीटर इसका मीटर प्रति सेकंड इसका रफ्तार होता है। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? अमृतसर में स्वर्ण मंदिर स्थित है। चार मीनार कहाँ स्थित है? हैदराबाद में उपस्थित है। कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? मुंबई में। और इंडिया गेट कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। इस दोनों में कंफ्यूजन हो जाती है, इसलिए एक जगह किया गया है।
ताजमहल कहाँ स्थित है? तो ताजमहल जो सभी जानते हैं कि आगरा में स्थित है। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किस कहाँ हुई थी? आज़ाद हिंद फौज की स्थापना जो है सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में किया था। शिक्षक दिवस मनाया जाता है पाँच सितंबर को। खेल दिवस मनाया जाता है उनतीस अगस्त को। आगे बढ़ते चलती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों एक सौ इकहत्तर नंबर की किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद की, जिनको हॉकी का जादूगर कहा जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। आगे बढ़ते चलते हैं। करो या मरो का नारा किसने दिया? महात्मा गांधी ने। जय हिंद का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। अगला बिंदु है कि दिल्ली चलो का नारा इनमें से किसने दिया था? दिल्ली चलो का नारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया। वेदों की ओर लौटो यह नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया। ये दो तीन बार रिपीटेड हो गया। इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह ने कहा था। महात्मा गांधी का जन्म दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? दो अक्टूबर को। महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है? तो मोहनदास करमचंद्र गांधी। गांधी जी को गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था। वहीं राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। My experiment with the truth पुस्तक के लेखक महात्मा गांधी हैं। आगे बढ़ते चलते भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है भारत रत्न है। फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार निम्नलिखित में से दादा साहब फाल्के हैं। भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार निम्नलिखित में से कौन है? परमवीर चक्र। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाएगा। कंप्यूटर के पिता के नाम से कौन जाने जाते हैं? चार्ल्स बाबेज। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? यूरी गागरिन, जो कि रूस के रहने वाले थे। चंद्रमा पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति नील आर्मस्ट्रांग था और अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय व्यक्ति राकेश शर्मा थे। प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या था और यह कब छोड़ा गया? आर्यभट्ट नाम था। उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में आर्यभट्ट को छोड़ा गया था। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव जो है बान की मून, इसको मैं बोल रहा हूँ कि थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा एक बार। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? आठ मार्च को। घेंघा रोग किसकी कमी से होती है? आयोडीन की कमी से घेंघा रोग होती है। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? अग्नाशय। डुरंड कप का संबंध फुटबॉल से संबंधित है। आगे बढ़ते चलते भारत का सबसे बड़ा बांध क्या है? हीराकुंड बांध। संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं की मान्यता दी गई है? बाईस भाषाओं की मान्यता दी गई है। चीन की मुद्रा क्या है? तो चीन की मुद्रा का नाम जो दोस्तों वह चीन की मुद्रा जो है युआन है। रेड क्रॉस के संस्थापक कौन है? हेनरी डुनांट जो है रेड क्रॉस के संस्थापक हैं। हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सी रोग होती है? एनीमिया। भारत की कोकिला किसको कहा जाता है? सरोजिनी नायडू को, को भारत की कोकिला के नाम से जानते हैं। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन है? मदन मोहन मालवीय। अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य हैं और विवेकानंद स्मारक कहाँ है? कन्याकुमारी में विवेकानंद का स्मारक उपस्थित है। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू में। आगे बढ़ते चलते दक्षेस के कितने सदस्य हैं? आठ आठ सदस्य हैं। भारत, नेपाल देख लेंगे, भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इसके सदस्य हैं। दस देशों की मतलब एक सदस्यता बनाई गई है, उसको हम सॉरी आठ देशों की एक सदस्य बनाई उसको दक्षेस के नाम से जानते हैं।
भारत की तटरेखा की लंबाई सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर करीब करीब होती है। विश्व में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादक करने वाला देश भारत है। ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? शेरशाह सूरी ने ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण कराया था। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी रोग होता है, अर्थात विटामिन बी वन होता है। विटामिन सी की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो स्कर्वी रोग का जो स्कर्वी रोग होता है वह विटामिन सी की कमी से होती है। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता है? Vitamin C. Vitamin D की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेटस जो बीमारी होती है वह विटामिन डी की कमी से होता है। किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं बन जमता है? तो किस विटामिन की कमी से? विटामिन के। विटामिन ई का कौन सा रोग होता है? विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो बांझपन जो होती है विटामिन ई की कमी से होती है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल। वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? ए और ई जो होता है वसा में घुलनशील, ए डी ई के होता है, ऐसे option number A D E K ये सब वसा में घुलनशील है। साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? एन ए सी एल। हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? Nitrous oxide, N two O इसका सूत्र होता है। धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate. और पीतल किन दो धातुओं को मिलाकर बनाई जाती है? तांबा और जस्ता को मिलाने से पीतल का निर्माण होता है। कैल्सीफेरॉल किस विटामिन के रासायनिक नाम है? विटामिन डी की वजह से। और नेत्र दान में नेत्र के किस भाग की दान की जाती है? कॉर्निया की दान की जाती है। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? विटामिन बी ट्वेल्व में जो है कोबाल्ट की मात्रा होती है। कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। दोस्तों ये सभी वो निचोड़ हैं जो S C E R T से लिया गया है और S C E R T के ध्यान में रख करके इस वीडियो को तैयार किया गया है। देखिएगा क्वेश्चंस बहुत भारी मात्रा में आपको यहाँ से मिलेंगे। बने रहिए हमारे साथ। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? अस्थि मज्जा में। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। उसके बाद ब्लड प्रेशर को मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करेंगे? स्पिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग ब्लड प्रेशर को मापने के लिए करते हैं। कंप्यूटर की पर परमानेंट मेमोरी क्या कहलाती है? तो कंप्यूटर की परमानेंट जो मेमोरी होती है उसको रोम रोम कहते हैं। रीड ओनली मेमोरी इसका सूत्र होता है, ये आपका फुल फॉर्म होता है। किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और अग्रवादी नामक दोनों दलों में विभाजन हो गया था? उन्नीस सौ सात की सूरत अधिवेशन में ये विभाजित हो गए। तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? राजा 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 रा, राज राजा प्रथम चोल ने। मुगल सम्राट का मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? अमरकोट के दुर्ग में इनका जन्म हुआ था। वर्ष दो हज़ार चौदह का फुटबॉल विश्व कप किस देश में खेला गया? तो ब्राजील में। और वर्ष दो हज़ार अठारह का फुटबॉल विश्व कप किस देश में खेला आयोजित होगा? रूस में, इसके बारे में बताया गया था रूस। उसके बाद फिलहाल जो है यह है फुटबॉल विश्व कप हुआ था उस वो कहाँ पर आयोजित किया गया था? आप लोग जरा हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। बड़ी फेमस, बड़ी बड़ी प्रसिद्ध इस बार का फुटबॉल रहा है। वर्ष दो हज़ार चौदह का कॉमनवेल्थ गेम कहाँ खेला गया? ग्लासगो स्कॉटलैंड में। वर्ष दो हज़ार पंद्रह का विश्व क्रिकेट कप कहाँ आयोजित किया गया था? न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया में।
इस बार जो है वर्ष दो हज़ार बीस तेईस का जो है वर्ल्ड कप जो है भारत में आयोजित की जा रही है। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेकर मावलंकर जो थे भारत के प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा दिया गया था, प्राप्त था? अनुच्छेद तीन सौ सत्तर से, जो कि हटा दिया गया है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप जो होता है एशिया है। हैदराबाद किस नदी के किनारे है? मूसी नदी के किनारे हैदराबाद टिका हुआ है। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? मैक्सिको। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व की सबसे छोटा देश जो है वेटिकन सिटी है। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ने का काम स्वेज नहर करती है। आगे बढ़ते चलते हैं, पनामा नहर किन दो दो सागरों को जोड़ती है? तो पनामा नहर जो है वो प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिका महासागर को जोड़ती है। भारत के संघीय क्षेत्र दादर और नगर हवेली की राजधानी कहाँ है? सिलवासा। क्षेत्र की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान है। उसको आगे बढ़ते चलते हैं। पृथ्वी दिवस कब मनाई जाती है? बाईस अप्रैल को। और फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है। चमोली को फूलों की घाटी कहा जाता है। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में नवनिर्मित राष्ट्र दक्षिणी सूडान की राजधानी कौन सी है? सही आंसर है जुबा। योजना आयोग का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है? प्रधानमंत्री जो होता है योजना आयोग का अध्यक्ष होता है। अब इसका नाम नीति आयोग कर दिया गया है। आईने अकबरी का लेखक निम्नलिखित में से कौन है? अबुल फजल। और होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? होपमैन कप जो है टेनिस से संबंधित है। देशबंधु के नाम से जाने जाते हैं चित्तरंजन दास। अशोक चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? चौबीस इसका सही आंसर है। भारत में सबसे पहले फिल्म जो बनी राजा हरिश्चंद्र। सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपी जो हड्डी होती है हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है। सबसे बड़ी हड्डी को फीमर फीमर बोलते हैं, यह हमारे जांघ में पाई जाती है। मानव शरीर में कितनी अस्थियाँ होती हैं? छः सौ उनचालीस मानव शरीर में अस्थियों की संख्या होती है। लाल रक्त कणिका आर बी सी के जीवन काल में कितना होता है? अस्थियां नहीं, वहाँ पर कोशिकाएं हम लोग कर लेंगे, देख लीजिएगा। लाल रक्त कणिका आर बी सी के जीवन काल में कितना होती है? एक सौ बीस दिन करीब करीब होती है। वहीं श्वेत का है दो से पाँच दिनों तक। जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को जस्तीकरण या गैल्वेनीकरण या गैल्वेनाइजेशन के नाम से जानते हैं। तीनों के तीनों एक ही बात है। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम यकृत है। भारत का प्रथम तेल शोधक संयंत्र जो है डिगबोई असम में स्थापित किया गया। U N E U N S C O द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? विज्ञान के क्षेत्र में कलिंग पुरस्कार दी जाती है। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? कुली कुतुब शाह ने हैदराबाद में चार निर्माण का चार मीनार का निर्माण उन्होंने करवाया था। कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव कब और कहाँ स्थापित किया गया? सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत के लिए पूर्ण स्वराज की मांग किया था। वहीं स्वराज की मांग जो है कलकत्ता अधिवेशन में किया गया था। श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? दूध से। भारत के सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? फेयरी क्वीन जो है भारत के सबसे पुराना चालू रेल इंजन है। भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई थी? चीनी आक्रमण के समय छब्बीस अक्टूबर दो उन्नीस सौ बासठ में। भारत में भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य था आंध्र प्रदेश। आगे बढ़ते चलते हैं।
भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी जो था मुहम्मद बिन कासिम था। सेल्यूकस का राजदूत को जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया वह निम्नलिखित में से कौन था? मेगास्थनीज, जिसका सही आंसर हो जाएगा। श्रीलंका का पुराना नाम सिलोन है। और विटामिन की खोज किसने किया था? तो फंक ने विटामिन का खोज किया था। स्टेनलेस स्टील की किस मिश्र धातु है? तो स्टेनलेस स्टील जो है दोस्तों आयरन, क्रोमियम और निकेल का ये है। देखिएगा अगर वीडियो फास्ट हो गया तो स्लो कर लीजिएगा, अगर स्लो लग रहा होगा तो फास्ट कर लीजिएगा। एक से दो बार तो आपको जरूर इसको दो से तीन बार जरूर आपको सुनना होगा ईयरफोन लगा करके और देखना होगा। और याद रखिए बहुत ज़रूरी है कि एग्जाम में बैठने से पहले इस सेट को देखना। कांसा किसका मिश्र धातु है? तो आयरन और टीन को मिलाने से कांसा बनता है। स्वामी विवेकानंद शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन कब स्थापित किए? अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में उन्होंने भाग लिया था। जालियांवाला बाग जो हत्याकांड है वो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन इक्कीस जून को होता है। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन जो है इक्कीस जून को और बाईस जुलाई को दक्षिणी ध्रुव पर होता है। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में। इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते चलते साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठीचार्ज किस नेता की मृत्यु हो गई थी? लाला लाजपत राय। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या था? सही आंसर है सिद्धार्थ जो था वो भारत में निर्मित होने वाली प्रथम कंप्यूटर का नाम है। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में किया गया है? ऋग्वेद में। मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? छोटी आंत में मानव शरीर के पाचन की क्रिया संपूर्ण रूप से संपन्न होती है। आनुवंशिकता के नियमों के प्रतिपादन निम्नलिखित में से किसने किया था? ग्रेगर जैन मेंडल ने इसका प्रतिपादन किया था। मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया? तांबा का। बाल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? पृष्ठीय तनाव पर यह काम करता है। रेशम के कीड़े किस वृक्ष के कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? शहतूत के पौधे के वृक्षों की कोमल पत्तियों पर रेशम के कीड़े पाले जाते हैं। रक्षा राजस्थान में खेतरी किसके लिए प्रसिद्ध है? खेतरी जो है तांबे की खनन के लिए प्रसिद्ध है। पृथ्वी की सबसे नज़दीक ग्रह कौन सी है? शुक्र सबसे नज़दीक, पृथ्वी के नज़दीक पूछा जा रहा है, अगर सूर्य के पूछा जाता तो बुध हो जाता, तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक शुक्र ग्रह है। मनुष्य की आंख में किसकी किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना, जिसको हम लोग दृष्टि पटल के नाम से भी जानते हैं। अगला बिंदु है कि सूर्य से पृथ्वी पर ऊष्मा का संचरण किस विधि से होता है? विकिरण के द्वारा सूर्य से पृथ्वी पर हमारे जो है वह प्रकाश पहुंच पाता है। डी एन ए की द्विगुणित कुंडली संरचना का पता किसने लगाया? वाटसन एवं क्रिस ने क्रिक ने डी एन ए की द्विगुणित कुंडली का पता लगाया था। ध्वनि की तीव्रता की मापक निम्नलिखित में से कौन सा है? डेसिबल। याद रखेंगे ध्वनि की तीव्रता किसमें से मापी जाती है? डेसिबल में। मधुमक्खी पालन क्या कहलाती है? एपीकल्चर के नाम से मधु मधुमक्खी पालन जानी जाती है। किसी वेबसाइट के प्रथम पृष्ठ को क्या कहा जाता है? तो किसी वेबसाइट के प्रथम पृष्ठ को होम पेज के नाम से जानते हैं। गाड़ियों में पीछे के दृश्य को देखने के लिए कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाएगा? सही आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण का प्रयोग जो है साइड मिरर के रूप में की जाती है। सामान्य परिस्थितियों में हवा, अगला प्रश्न है तीस तीन सौ नंबर क्वेश्चन है कि सामान्य स्थितियों में हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है? तो हवा में ध्वनि की गति तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होती है। तीन सौ एक नंबर प्रश्न है कि वह एकमात्र ग्रह कौन सा है जो अपने दूरी पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमती है? तो शुक्र, याद रखिएगा एकमात्र ग्रह ही नहीं है, आठ ग्रहों में से कुल मिलाकर के दो ग्रह हैं जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमते हैं। सभी ग्रहों पर, इन दो को छोड़ करके सभी ग्रहों पर जो है सूर्योदय पूर्व की दिशा में होता है, वहीं शुक्र पर पश्चिम की दिशा में सूर्योदय होता है। तो एक तो आंसर आपके पास शुक्र है, दूसरा आप हमको आंसर कमेंट करके बता दीजिएगा कि वो एक और ग्रह कौन सी है जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूमती है। सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी होती है? हाइड्रोजन। पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? इसको शुक्र ग्रह के नाम से जानेंगे। तीन सौ चार नंबर क्वेश्चन है कि सौरमंडल की आयु कितनी है? तो लगभग छः अरब वर्ष पुरानी है। कौन सा पूछल तारा छिहत्तर वर्षों पर दिखाई देता है? हेली पूछल तारा जो है पिछले छिहत्तर वर्षों पर दिखाई देता है। पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी पंद्रह करोड़ किलोमीटर मानी गई है। कहता है कि सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेती है? तो सेकंड में बदलेंगे तो ये पाँच सौ सेकंड इसका आंसर हो जाता है। आगे बिंदु है कि भारत में पहला भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब किया था? चौदह मई उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को पोखरण राजस्थान में जो है प्रथम परमाणु परीक्षण हुआ था। कंप्यूटर के जिस भाग में जिस भाग को हम स्पर्श कर सकते हैं वह क्या कहलाता है? हार्डवेयर के नाम से जाना जाएगा। कैंसर के उपचार में प्रयुक्त होने वाली जो गैस होती है उत्कृष्ट गैस रेडॉन होती है। मेनोजाइट बालू में कौन सा खनिज प्राप्त होता है? तो थोरियम मेनोजाइट से प्राप्त की जाती है। शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? थायराइड। थायराइड जो सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। संसार का विशालतम स्तनधारी कौन है? वेल मछली जो सबसे विशालतम जो है आपका क्या है? स्तनधारी है। ब्लड ग्रुप की खोज किसने किया था? तो लैंडस्टीनर, यानी कि लैंडस्टीनर ने सबसे पहले ब्लड ग्रुप का खोज किया था। एल्युमिनियम का प्रमुख अयस्क बॉक्साइट है। आगे बिंदु है कि पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? तो पहला कृत्रिम उपग्रह जो था वह स्पुतनिक वन था, जिसको रूस ने अपने स्पेस सेंटर से छोड़ा था। किस उपकरण द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? डायनेमो के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित की जाती है। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति क्या कहलाती है? तो कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति जो होती है रैम कहलाती है, जबकि वहीं पर अस्थायी जो मेमोरी है उसको रोम कहते हैं। रिक्टर पैमाने द्वारा मापा जाता है, सही आंसर है। भूकंप तीव्रता को रिक्टर पैमाने के द्वारा मापते हैं। भूपटल में सबसे अधिक कौन सी गैस है, एल, कौन सी धातु है? तो एल्युमिनियम। और आगे बढ़ते चलते हैं, किस ग्रह को साध का तारा कहा जाता है? शुक्र ग्रह को, इसको भोर का तारा भी कहा जाता है। वायुमंडल की सबसे निचली सतह क्या को क्या कहते हैं? क्षोभमंडल। पृथ्वी की एक डिग्री देशांतर घूमने पर कितना समय लगता है? चार मिनट। इस प्रकार से आप देखते चलिए। प्लास्टर ऑफ पेरिस किसने बनाया था या किससे बनाया जाता है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है जिप्सम से बनाया जाता है। मछलियाँ किसकी सहायता से सांस लेती है? गलफड़ी यानी कि गिल्स के माध्यम से सांस लेती है। दोबारा ये आ गया क्वेश्चन, हरे पौधे द्वारा भोजन बनाने की क्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। दूध से क्रीम को प्राप्त करने की प्रक्रिया अपकेंद्रीय बल का प्रयोग किया जाता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय मुंबई में है। किसे सीमांत गांधी के नाम से जानते हैं? खान अब्दुल गफ्फार खान को। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रीनलैंड। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
काली मिट्टी किस फसल के लिए सर्वाधिक उत्पादन उपयुक्त है? कपास इसका सही आंसर हो जाएगा। कौन सी विदेशी आक्रमणकारी कोहिनूर हीरा एवं मयूर सिंहासन लूटकर अपने साथ लेकर के चले गए? सही आंसर है नादिर शाह। आगे बढ़ते चलते हैं, भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? अरावली पर्वत श्रृंखला जो है भारत की सबसे पुरानी जो है पर्वत श्रृंखला है। धरती के तल का लगभग कितने प्रतिशत में जो है पानी है? करीब करीब इकहत्तर परसेंट। याद रखिए कि इकहत्तर परसेंट इससे आगे भी जाता है, इसको थोड़ा सा क्विट कर दीजिएगा। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगती है? बांग्लादेश के साथ। हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति ग्रह जो है सबसे बड़ा ग्रह के नाम से जाना जाएगा। किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? कोसी नदी को। और उसके बाद देखते हैं गैस सिलेंडरों में गैस लीकेज का पता लगाने के लिए किस गंध का उपयोग किया जाता है? इथाइल मरकेप्टन का। याद रखेंगे इथाइल मरकेप्टन उसमें गैस में होता है, यही कारण है कि गैस सिलेंडर से गैस लीक को हम लोग पता लगा लेते हैं। वायुमंडल में सबसे अधिक गैस के का प्रतिशत क्या है? नाइट्रोजन। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? उड़ीसा में कोणार्क का सूर्य मंदिर स्थित है। किस देश से अलग होकर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का निर्माण हुआ? पाकिस्तान। याद रखें किस देश से अलग होकर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का निर्माण हुआ? पाकिस्तान से अलग होकर के। कंप्यूटर की भाषा डब्ल्यू डब्ल्यू का अर्थ क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब होता है। एक किलो बाइट में कितने बाइट होता है? दस से चौबीस बाईस। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस उन्नीस सौ उनतीस के ऐतिहासिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। पूर्ण स्वराज की मांग इसमें की गई थी। केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह के साथी कौन था? बटुकेश्वर दत्त। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब किया था? उन्नीस सौ चालीस ईस्वी में। कॉमन आगे देखेंगे, अगला बिंदु है, प्रश्न कहता है कि कॉमनवेल पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? एनी बेसेंट ने कॉमनवेल पत्रिका का प्रकाशन किया था। एनी बेसेंट ने कॉमनवेल पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? एनी बेसेंट इसका सही आंसर होगा। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है? अमर्त्य सेन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह कानून किसके प्रयासों से लगाया गया? तो अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह कानून जो है वह ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से लगाई गई है। लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अंठावन में कहाँ आयोजित दरबार में भारत में क्राउन के शासन की घोषणा की थी? इलाहाबाद में आयोजित दरबार में लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अंठावन में आयोजित दरबार में भारत में क्राउन के शासन की घोषणा किया था। लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासन शासक ने की थी? हैदराबाद के निजाम ने। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? गोंड। इसको कहीं कहीं भील लिखा गया है लेकिन वर्तमान आंकड़ों के साथ गोंड है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट। तो याद रखेंगे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष जो है वो एनी बेसेंट थी, लेकिन भारतीय पूछ दिया तो सरोजिनी नायडू हो जाएगा। शहीद आजम के नाम से कौन जाना जाता है? भगत सिंह। किस परियोजना के फलस्वरूप भारत का विभाजन हुआ? तो माउंटबेटन योजना के फलस्वरूप भारत का विभाजन किया गया था।
जनरल डायर जालियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़े की हत्या किसने की थी? उधम सिंह ने। बंगाल का विभाजन कब और किसके द्वारा पारित किया गया? उन्नीस सौ पाँच में लॉर्ड लॉर्ड कार्जन के माध्यम से बंगाल विभाजन को जो है पारित किया गया था। भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय है? चौबीस, इसकी संख्या पच्चीस हो गई है दोस्तों। प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? सही आंसर है जी वी मावलंकर जो है। आगे बढ़ते चलते हैं। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसके चुना गया था? सच्चिदानंद सिन्हा, इनका संबंध बिहार से था। कुचिपुड़ी नृत्य शैली मुख्य रूप से किस राज्य में मनाई जाती है? आंध्र प्रदेश की एक प्रमुख नृत्य जो है वह कुचिपुड़ी है। आगे बढ़ते हैं। मोहिनी अट्टम नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? मोहिनी अट्टम जो है नृत्य शैली मुख्य रूप से किस राज्य से मानी जाती है? केरल इसका सही आंसर होगा। भारतनाट्यम नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? तो भारतनाट्यम जो है तमिलनाडु से, मोहिनी अट्टम जो है केरल से, आप इसको ध्यान रखिएगा। कथकली याद रखें किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? केरल। वहीं पर कथक जो होता है सिर्फ कथक वह उत्तर प्रदेश से है। केसर का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? जम्मू कश्मीर में। भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना निर्माण किस नदी पर किया गया? दामोदर नदी पर किया गया है। आगे बढ़ते चलते हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष जो है उमेश चंद्र बनर्जी हैं। गांधी जी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? गोपाल कृष्ण गोखले को। अगला बिंदु है कि अनाम अमार सोनार बांग्ला बांग्लादेश का राष्ट्रगान कौन सा और किसने लिखा? अनार अमार सोनार बांग्ला जो है इसको बांग्लादेश का राष्ट्रगान है, इसको हमारे देश के रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा है। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो लोधी वंश के संस्थापक बहलोल लोधी हैं। किस संविधान संशोधन की मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं? बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है। गोताखोर पानी के अंदर सांस लेने के लिए कौन सी कौन कौन गैस के मिश्रण करता है? तो ऑक्सीजन हीलियम का मिश्रण। तो गोताखोर जो पानी के अंदर सांस लेने जा रहा है ऑक्सीजन के साथ हीलियम को जो है मिलाता है। होम्योपैथी का संस्थापक निम्नलिखित में से कौन है? तो होम्योपैथी का संस्थापक जो है हैनीमैन है। फलों को पकाने में कौन सी गैस प्रयोग में लाई जाती है? एथिलीन गैस का प्रयोग जो है फलों को पकाने में की जाती है, इसको एसिटिलीन गैस के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर का पहला माह कौन सा है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सॉरी कैलेंडर का पहला जो माह होता है वह चैत्र होता है। पंडित हरिप्रसाद चौरसिया कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जो है वो बांसुरी वादक थे। भारत का प्रथम प्रधानमंत्री नहीं, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? पच्चीस वर्ष उम्र होनी चाहिए, तब जाकर आप लोकसभा या विधानसभा की चुनाव लड़ सकते हैं, ऐसे आप मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री बन सकते हैं। सांची के स्तूप का निर्माण किसने कराया था? अशोक ने। अक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो अक्षगान जो होती है दोस्तों याद रखिएगा, अक्षगान बहुत इंपॉर्टेंट। अक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? तो कर्नाटक, आप जरूर याद रखिएगा। मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच में बनी है? भारत और चीन के बीच में। प्याज में खाद्य पदार्थ को क्या कहते हैं? तन्ना, यानी कि प्याज में खाने वाला भाग तन्ना होता है। आगे बिंदु है कि श्रव्य परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? बीस एच जेड से बीस हज़ार एच जेड के बीच में ध्वनि को हम लोग सुन या बोल सकते हैं, इसको श्रव्य परिसर में ध्वनि माना जाता है।
मधुबनी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो मधुबनी बिहार के एक लोक नृत्य है। आगे बिंदु है आपके पास कि विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? नेपाल में। किस नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है? तो गोदावरी को दक्षिण गंगा दक्षिण गंगा कहा जाता है और दक्षिणतम गंगा जो है गंगा जो है उसको कावेरी को कहा जाता है। निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन है? नीलम संजीव रेड्डी जो थे वो निर्विरोध चुने जाने वाले प्रथम राष्ट्रपति हैं भारत के। संसार का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा कौन सी नदी पर है? तो संसार का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा जो है गंगा और ब्रह्मपुत्र के मिलने से बनती है। आगे बढ़ते चलते हैं बंगाल की खाड़ी में। हिंदू घाटी सभ्यता का बंदरगाह, याद है सॉरी सिंधु घाटी सभ्यता का सारा हिंदू और सिंधु यानी सिंधु का ही सुधरा हुआ रूप एक हिंदू है, इसलिए इसमें कोई अंतर नहीं है। सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह वाला नगर कौन सा था? तो लोथल। बंदरगाह जो था वह लोथल था। आगे बढ़ते चलते हैं। किसे सितार और तबले का जनक माना जाता है? अमीर खुसरो को सितार और तबले का जनक माना जाता है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? याद रखेंगे पामीर का पठार या तिब्बत की पठार जो है विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो वनस्पति घी में हाइड्रोजन का प्रयोग किया जाता है। इंग्लिश चैनल पार करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? मिहिर सेन जो है इंग्लिश चैनल को पार करने वाले प्रथम भारतीय हैं। एक अश्वशक्ति कितने वाट के बराबर होता है? सात सौ छियालीस वाट के बराबर एक अश्वशक्ति होता है। पानी की बूंदों के गोल होने का क्या कारण है? तो पृष्ठीय तनाव जो होती है पानी की बूंदों के गोल होने का मुख्य कारण है। मानव निर्मित, अगला क्वेश्चन है कि मानव निर्मित प्रथम रेशा निम्नलिखित में से कौन है? तो मानव द्वारा निर्मित प्रथम रेशा का नाम नाइलॉन है। आगे बिंदु है, स्पष्ट प्रति प्रतिध्वनि सुनने के लिए श्रोता एवं परावर्तक के बीच की दूरी सत्रह मीटर होनी चाहिए। सत्रह मीटर की दूरी पर अगर आप किसी अवरोध के सामने खड़े हो जाते हैं और वहाँ से बोलते हैं तो आपको ध्वनि आपको परावर्ती ध्वनि के रूप में सुनाई देगी। तीन सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है, लेकिन प्रकाश की चाल, लेकिन वहीं पर ध्वनि की मात्रा ध्वनि की चाल पूछ दे तो ठोस में सबसे अधिक होती है। किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो बैगनी का। वाहनों की हेडलाइट में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? अवतल दर्पण का प्रयोग वाहनों के हेडलाइट में करेंगे, वहीं पर जबकि पश्च दर्पण के रूप में अवतल दर्पण उत्तल दर्पण का प्रयोग करेंगे। आकाश में तारे टिमटिमाते क्यों हैं? तो सही आंसर है प्रकाश के अपवर्तन के कारण। ये सभी बिंदुएं एस सी ई आर टी से आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। प्राथमिक रंग किसे कहा जाता है? तो प्राथमिक रंग जो है लाल, हरा, नीला को हम लोग प्राथमिक रंग के नाम से जानते हैं। वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो वायुयानों के टायरों में हीलियम गैस भरी जाती है। टाँका धातु जो है सोल्डर किस धातु से किस किस से मिलकर बनती है? टीन और सीसा को मिलाने से टाँका अर्थात सोल्डर बनता है। फैलाग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होती है? तो फैलाग्रा रोग जो होता है विटामिन बी थ्री की कमी से होती है। और मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुर मात्रा होती है? तो मछलियों के तेल तेल में दोस्तों विटामिन डी की भारी मात्रा होती है। और ऐसे भूमि स्थित भू स्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? छत्तीस सौ किलोमीटर।
याद रखेंगे इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार छत्तीस हजार किलोमीटर है, सॉरी। भूमि भू स्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई छत्तीस हजार किलोमीटर होता है। मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? सैंतीस डिग्री या अंठानवे डिग्री फारेनहाइट, यहाँ पर चार डिग्री फारेनहाइट नहीं होगा। लेंस की क्षमता का मात्रक निम्नलिखित में से कौन है? डायोप्टर। कंप्यूटर की आई सी चिप्स किसके द्वारा बनाई जाती है? सिलिकॉन के माध्यम से कंप्यूटर की आई सी चिप बनाई जाती है, इंटीग्रेटिंग सर्किट चिप बनाई जाती है। पारसेक किसकी इकाई होती है? तो पारसेक खगोलीय दूरी की मात्रक होती है। तीन दशमलव चार छः तीन दशमलव दो तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष बराबर एक पारसेक का मान होता है। पानी का घनत्व अधिकतम किस तापमान पर होती है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है। यही कारण है कि बर्फीले क्षेत्रों में झीलों के ऊपर के पानी जो है बर्फ बन जाता है, लेकिन नीचे की मछलियाँ पानी की उपस्थिति चार डिग्री सेल्सियस के कारण से जीवित रहती हैं और वह पानी से बर्फ नहीं हुआ था नीचे की सतह। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? तो पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति जो होती है दोस्तों बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होती है। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमोसेपियंस जो है मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। चार सौ सोलह नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय दादा भाई नौरोजी होंगे। आगे बिंदु है कि भारत के किस राज्य में चावल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? पश्चिम बंगाल में। भारत में भारत के जो पश्चिम बंगाल है उसमें चावल का उत्पादन भारी मात्रा में होता है। वहीं खाद्यान्नों के मामले में पहले स्थान पर पंजाब राज्य आता है। गेहूं के उत्पादन में पहले स्थान पर जो होता है उत्तर प्रदेश आता है। भारत में ब्रह्म समाज ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कहाँ है? पुष्कर यानी कि राजस्थान में। आगे बढ़ते हैं कि पागल कुत्ते को काटने से कौन सा रोग होता है? रेबीज या हाइड्रोफीबिया इसको हम लोग कहते हैं। राज्यसभा का पदेन सभापति जो होता है उपराष्ट्रपति होता है। दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति जो है वो मैडम क्यूरी हैं। मैडम क्यूरी दो बार नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली व्यक्ति हैं। सार्क यानी कि दक्षिण का मुख्यालय कहाँ है? तो आठ काठमांडू में है। याद रखेंगे इसमें आठ देश जो है शामिल हैं। परमवीर चक्र प्रथम परमवीर चक्र विजेता कौन थे? ब्रिगेडियर समरेश कुमार यानी टिकुलाल मोहन अदीन जो प्रथम परमवीर चक्र विजेता थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू भारत की थी, याद रखेंगे। और पहली जो थी एनी बेसेंट। उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी के विश्व कप विजेता भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे? कपिल देव जो थे उन्नीस सौ तिरासी के विश्व कप विजेता के प्रथम भारतीय कप्तान थे। राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो राष्ट्रपति राज्यसभा में कुल मिलाकर के बारह सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ? तो नोबेल पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ एक ईस्वी में हुआ था। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो बांग्लादेश की मुद्रा जो है टका है। रामायण किसने लिखी थी? तो रामायण के लेखक जो हैं महर्षि वाल्मीकि हैं। अगला बिंदु है कि भारत में गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होती है? उत्तर प्रदेश। यही कारण है कि चीनी का कटोरा यहाँ पर कहा जाता है। पायोरिया रोग किस रोग के किस शरीर के अंग का प्रभावित करता है? तो पायरिया रोग जो होती है दांत और मसूड़े को प्रभावित करने वाली एक रोग है। नासिक किस नदी के किनारे स्थित है? तो नासिक जो है दोस्तों गोदावरी नदी के किनारे उपस्थित है। नासिक गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। राष्ट्रपति को शपथ दिलाता है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। जापान की मुद्रा कौन सी होती है? तो जापान की मुद्रा येन कहलाती है।
इंडियन मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? तो इंडियन मिलिट्री अकादमी जो है देहरादून में उपस्थित है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? बछेंद्री पाल इनका सही आंसर हो जाएगा। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? तो डेविस कप जो है टेनिस से संबंधित है। आगे बढ़ते चलते माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? संतोष यादव उनका नाम हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कब तक अपने पद पर बना रह सकता है? सही आंसर है पैंसठ वर्ष की आयु तक सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश जो है अपने पद पर बना रह सकता है, जबकि बाकी सभी बासठ वर्ष तक रह सकते हैं। संसद का उच्च सदन कौन सा है? तो राज्यसभा को संसद का उच्च सदन कहते हैं। पंचतंत्र के लेखक कौन है? विष्णु शर्मा जो होंगे वो पंचतंत्र के लेखक हैं। चार सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि सन उन्नीस सौ चौवन में हुआ भारत चीन समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखेंगे सन उन्नीस सौ चौवन में जो भारत और चीन के बीच में समझौता हुआ उसको हम लोग पंचशील समझौता के नाम से जानते हैं। सन दो हज़ार दस दो हज़ार दस में फुटबॉल विश्व कप किस देश ने जीता था? स्पेन ने जीता था। आपको कमेंट करके बताना है कि वर्तमान में दो हज़ार बाईस तेईस में जो ये फुटबॉल हुआ विश्व कप, उसका फीफा विश्व कप, उसका विजेता कौन सा देश रहा। इस राष्ट्रीय एक रक्षा अकादमी कहाँ स्थित है? पूना के पास खड़गवासला में। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक पंडित जवाहरलाल नेहरू हो जाएंगे। एक स्वस्थ मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितने बार धड़कता है? बहत्तर बार, जबकि वही श्वसन दर बारह से पंद्रह बार होती है। भारत में पहली बार जनगणना कब हुआ था? अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड मेयो के समय। आगे बढ़ते चलते हैं आगे बढ़ते चलते कोई अगर मिस्टेक हो जाता है तो कमेंट करके बता दीजिएगा। डबल फॉल्ट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो डबल फॉल्ट जो होता है टेनिस खेल से संबंधित है। भारतीय स्थल सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष कौन थे? तो जनरल के एम करियप्पा जो है भारतीय थल सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष थे। अगला बिंदु है कि लाई हरोबा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो लाई हरोबा जो है मणिपुर का एक लोक नृत्य है। भारत के किस राज्य में रबर का सबसे अधिक उत्पादन होता है? केरल जो होता है उसमें रबड़ की भारी मात्रा में उत्पादन होती है वृक्षों के माध्यम से। कोलकाता किस नदी के किनारे है? तो हुगली नदी के किनारे। पौधे में जीवन होता है, यह किस भारतीय वैज्ञानिक ने बताया था? जगदीश चंद्र बसु ने बताया था कि पौधे में भी जीव होता है। महात्मा गांधी द्वारा साबरमती आश्रम कहाँ स्थापित किया गया? अहमदाबाद में। मनुष्य के शरीर में कितने गुणसूत्र होते हैं? तेईस जोड़े यानी कि छियालीस गुणसूत्र होते हैं। अगले बिंदु है कि चंद्रग्रहण कब लगता है? पूर्णिमा के दिन। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ। मनुष्य के शरीर का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? तो मनुष्य के शरीर का सामान्य रक्तदाब अस्सी बटा एक सौ बीस यानी कि अस्सी बटा एक सौ, ये एक सिस्टोलिक और इसको डायस्टोलिक प्रेशर के नाम से हम सभी जानते हैं। अगला बिंदु है कि उत्तरी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? बाईस दिसंबर को। बाईस दिसंबर एक जगह थोड़ा सा हो सकता है कि मैंने मिस्टेक कर दिया, इसको ध्यान में रखिएगा। आगे बिंदु है कि रामचरितमानस किसने लिखा था? तुलसीदास ने। बहुत बिंदुएं रहती है दिमाग में, कितना याद रखा जाए, कोई बात नहीं, आप पास हो जाएं, यही हमारी कुल मिलाकर के पूरी मेहनत है। प्रथम एशियाई खेल कब और कहां आयोजित किया गया? मई उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में नई दिल्ली में प्रथम एशियाई खेल जो है आयोजित किया गया था। वायुमंडलीय दाब किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? बैरोमीटर, याद रखेंगे।
हरियाणा का पहला महिला विश्वविद्यालय कौन सा था? भगत फूल भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय खानपुर कला सोनीपत में ये उपस्थित है। टेस्ट मैचों की एक पारी में सभी सभी दसों विकेट लेने वाला भारतीय खिलाड़ी कौन है? अनिल कुंबले इनका नाम हो जाएगा। आगे बिंदु है कि सन उन्नीस सौ दो हज़ार पंद्रह में फुटबॉल विश्व कप कहाँ हुआ? रूस में। संसार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश चाइना है। भारत जो है दूसरे नंबर पर आता है। हालांकि वर्तमान आंकड़ों के अनुसार भारत जो है पहले स्थान पर आ गया है, लेकिन आपको अभी पूछे तो दूसरा ही बताइएगा। राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य को मनोनीत कर सकता है? दो एंग्लो इंडियन को। सर्वग्राही रक्त समूह किसको कहते हैं? ए पी को, जबकि ए बी को, जबकि ओ जो है वो सर्वदाता रक्त ग्रुप कहलाता है। असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ? उन्नीस सौ बीस ईस्वी में और उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में चौरी चौरा हत्याकांड के बाद ये रोक दिया गया था। पेनाल्टी स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? हॉकी से, और इसमें फुट फुटबॉल में भी होता है भारतीय, लेकिन यहाँ पर हॉकी दिया गया। भारतीय संसद का निम्न सदन कौन सा है? लोकसभा। इसको भंग किया जा सकता है लेकिन राज्यसभा को नहीं। सिख धर्म की स्थापना किसने किया था? गुरु नानक देव ने। आगे देखेंगे कि भारत में जनगणना कितने वर्षों पर होती है? दस वर्षों पर। आगे बढ़ते चलते हैं। अगला बिंदु है कि मेघदूत किसकी रचना है? तो मेघदूत जो है मेघदूत कालिदास की रचना है। भारत की स्वतंत्रता समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? क्लेमेंट इटली जो थे भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। अगला बिंदु है एक्जिमा रोग की शरीर से किस अंग को प्रभावित करता है? तो एक्जिमा रोग जो होती है वह हमारे शरीर के त्वचा को प्रभावित करता है। त्वचा एक प्रकार का अंग है। आगे बिंदु है कि स्काउट एंड गाइड्स संस्था की स्थापना किसने किया था? रॉबर्ट बाडेन पॉवेल ने। संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो प्रशांत महासागर को संसार का सबसे बड़ा महासागर कहा जाता है। पेनल्टी किक शब्द किस खेल से प्रयुक्त की जाती है? तो पेनल्टी किक जो है वह फुटबॉल से संबंधित है। आगे बिंदु है कि रणजी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से। दोस्तों कल जो है हम वीडियो जो लेकर के आएंगे उसमें संपूर्ण हिंदी, टोटल हिंदू ए हिंदी जो है ए टू जेड हम आपको पूर्ण करा देंगे, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कल जो है हिंदी का संपूर्ण वीडियो आप लोगों के लिए प्रभावित ये मतलब प्रदान कर दिया जाएगा। रणजी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दी जाती है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है साहित्य के क्षेत्र में दी जाती है। भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। ठीक है, आगे बढ़ते चलते इसका नाम बदल बदल दिया गया है, मेजर ध्यानचंद जो खेल रत्न पुरस्कार इसका नाम रख दिया गया है। अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? पंद्रह पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा इलाहाबाद से गुजरने वाली जो रेखाएं होती हैं उसी को भारत की मानक समय रेखा मान लिया गया है। मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति विनोबा भावे हैं। मोनालिसा किसकी विश्वविद्यालय पेंटिंग है? तो लियो दा विंची का जो है मोनालिसा विश्वविख्यात पेंटिंग है। लियो लियोनार्डो दा विंची जो है मोनालिसा इनकी एक पेंटिंग है जो कि बहुत ही फेमस है। आगे बिंदु है कि स्वांग किस राज्य की लोक नृत्य कला है? तो स्वांग जो है हरियाणा की एक लोक नृत्य कला है। चार सौ अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन है कि भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? पच्चीस कर दीजिएगा। एक बार फिर आ गया क्वेश्चन। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा किया जाता है।
अंतिम मुगल सम्राट निम्नलिखित में से कौन था? बहादुर शाह जफर। आगे बढ़ते चलते हैं। आगे बिंदु है कि तंबाकू, फिर से देखेंगे, तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा था? भूटान। तो तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश भूटान है। गोदान किसकी रचना है? मुंशी प्रेमचंद्र की। और याद रखेंगे आगे बिंदु है चार सौ तिरानवे। स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु के कारण होती है? एच वन एन वन। याद रखिएगा, स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु के कारण होती है? एच वन एन वन की वजह से। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाई जाती है। भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? राष्ट्रपति। किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया? बयालीसवें संविधान के माध्यम से मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया है। और बयालीसवें संविधान संशोधन को दोस्तों मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, लघु संविधान के नाम से भी जाना जाता है। नमक कानून तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन, बारह मार्च से छह अप्रैल तक, याद रखेंगे उन्नीस सौ तीस। उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? तो उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद सदस्य करते हैं। विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो विजय स्तंभ दोस्तों चित्तौड़गढ़ में उपस्थित है। आज हम इस वीडियो में पाँच सौ नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देख रहे हैं। विश्व का सबसे लंबा चौरानवे अड़तीस किलोमीटर रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन किन दो शहरों को जोड़ती है? सेंट पीटर्स पीटर्सबर्ग को व्लादिवोस्टोक से जोड़ती है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पाँच सौ क्वेश्चन आपको मैंने प्रोवाइड कर दिया है। एक हज़ार प्लस की बात है। तो कल हम हिंदी के वीडियो और परसों लास्ट इसका रिवीजन हम आपको करा देंगे। शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।